हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टू माई चैनल, फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे गर्मियों में खाई जाने वाली सबकी फेवरेट दिश, येस दही बड़े, सभी के फेवरेट हैं, मेरे हस्बेंड के भी बहुत फेवरेट हैं ये, आपके हस्बेंड के भी होंगे, तो फटा दहींपडे बनाने के लिए, हमें दो तरह की दाल की ज़रुत पड़ेगी, एक उड़त की दाल और दूसरी मूम की दाल, मैंने लία 2C darf मूंकी दाल ली दाल उने के लिए साफ मेश पानی और तो यहां अन्य छोस फमי को शारा आप दानी और रेंगे गश़ पानी के लिए में तूर इसकते हैं उसके बादन मेराझ में दाल के बाद ओर ब्राव में अचे आप आमों से ब्राइन इसके वह सब नौimir Timothy Αफ पानी से गावरे पशलिक तो बड़ो को तलना है, अब इसमें डाल रही हूं एक टीसपून सॉल्ट, आपने टेस्ट के अपोरिंग डाल सकते हैं, जितना भी आप डालना चाहें, अब इसमें थोड़ा सा मैंने क्या है, जीरा थोड़ा सा सको क्रश कर लिया है, और उस उसमें डाल गी हूं, जिससे की कॉटन का कपड़ा ले लेंगे, यह आपके पास में एब्जॉर्बन पेपर हो तो आप भी यूज़ कर सकते हैं, ताकि जब हम बड़ो को तलेंगे, तो उसके बाद में हम उनके उपर उसे निकाल सके, जिससे की जितना भी एक्सेसिव ओल होगा, वह यह एपज़ा, चेक क करेंगे, तो इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा लेके हाथों से कढ़ाई में डालते जाना है बैटर को, शुरुबात में थोड़े से चिपक सकते हैं, लेकिन कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बाद में उसे अलग कर लेंगे, थोड़ा सा केरफुली डालना है, नहीं तो आपके उंगली भी जल सकती है, बहुत जादा एक साथ नहीं डालना है नहीं, तो ओवर क्राउडिंग की वज़े से ये आपस में टकरा के फट सकते हैं, तो एक बार में आप साथ या आठ ही बड़ेस में डालेंगे, दीरे-दीरे हम इस पो हिलाते रहेंगे और टर्न क अब आजाएं, अब अधियों टू लो फ्लेम पर हमें फ्राइब करना है, तो ये बहार से लाल हो जाएंगे और अंदर से कच्छे रह जाएंगे, अधिकि हलका सा गुल्डन कलर आगया है, उनके उपा हलके से ब्राउन दिख रहे हैं ये, ये अब अच्छे से फ्राइ हो अब हम इने कड़ाई से निकाल लेंगे, और कपड़े के ऊपर ये आग के पास में पेपर हो तो उस पेपर के ऊपर रख देंगे, जिससे कि पेपर सारा और इबसॉब कर लेगा, इसी तरह से बचे हुए बैटर से भी हम सारे वड़े तयार कर लेंगे, वड़े बनाने के सारे वड़े बनाने के हमारे तयार हो गए है, अच्छे से हम फैला देंगे, जिसकें को ओईल एब्सॉब हो जाए, नेक्स, टैप में हमें यह करना है, एक बरतन लेना है, इसमें हमें गुलगुरा पानी, डालना है, और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग, जिसे कि बहुत अछा फलेवर आएगा, गणों को पानी में अच्छे से मिक्स कर देंगे, तब करीब दो से तीन गंटों के लिए उन्हें कवर करके छोड़ देंगे हैं सारी बड़ों को पानी में डाल दिया है अब इन्हें में दो से तीन गंटों के लिए ऐसे ही छोड़ दोंगी जब तक वारे बड़े पानी में भीग है तब तक हम दही तियार कर लेते हैं दही बड़ो के लिए तो यहां पर मैंने दही लिया है एक विसक की ज़रूत है इस दही में चीनी आड करूँगी शक्क डालूँगी और इसे अच्छे से हम विसके है इंचे रिफ से फेट लेंग सकते हैं कि आप गाड़ा दहीं घर में कैसे जमाएं अच्छे से हम इसे फेटलते जाएंगे पूरी शक्र अच्छी तरह से डिजॉल्फ होनी चाहिए अच्छा है तो इस स्टेज पेस में काला नमग भी आड़ कर सकते हैं लेकिन मैं इसमें बाद में आड़ करती हूं यह सिर्फ मीठा दही रखती हूं बाद में जब हम सर्फ करते हैं उसे में बाके की साली चीज़े डाल तो जाएंगे शक्र अच्छी से डिजॉल हो गई है द करना भूल जाए तो आप 4-5 घंटे के लिए गरम पानी में इमली को भीगो के रख सकते हैं अब हम इमली को अच्छे से मैश कर लेंगे अच्छे से मसल लेंगे जिससे उसका जतना भी पल्प है वो पानी के साथ में मिक्स हो जाए अच्छी तरह से हमने इसमसल लिया है कि थोड़ा और इसमें पानी आइड करते जाएंगे हम तो इसके बाद में से अच्छे से चानते जाएंगे तक जितना भी पल्प है वो सारा पल्प हमें मेल जाए इमली का पानी तयार हो गया है अब हमें बनानी है इसकी चटनी इसको तड़का लगाएंगे और इसकी चट जीरा, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और यहां लिया है एक कप गुड और नमक और हमें चाहिए इमली का पानी जो हमने स्ट्रेंग करके निताला था अम मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया है उसे गरम होने के लिए रख दिया है अभी किक करके स करेंगे और हम लेख हाफ टी स्पून बाउडर नेच्स फमें डालेंगे धनिया पाउडर रहिए बन टी स्पून सुक्त कना भी पॉर्डर रिक वंफ टी स्पून साम इस तो एक हाई की आइ सफोन सिट्टकारतल की आम उत्यूंट ऐसे मीक्स कर लेए और इसके बाद में हम डाल देंगे हिमली का पानी नेक्स्ट हमस में डाल देंगे गुर्ण आपको जादा करश करने के जोरत नहीं है क्योंकि वह वैसे ही चटनी के साथ में मेल्ट होता जाएगा तो आप थोड़ा सो से बड़ा बड़ा तोड़के डाल सकते हैं अच्छे से इसे मिक्स करते जाएं है और लास्ट में आपको डाला है के उसे जब तक यह ठिकना हो जाए तिस देख रहे हैं है क्लीम को कर देंगे है और इसे चलाते रहेंगे जब तक कि यह ठिकना हो जाएं दिक देख रहे यह ताफी ज्यादा थिक हो गई है चटनी बनकर तयार हो गई है इसे हम ठंडा होने देंगे चाहे तो आप उसे रेफ्रिजरेट भी कर सकते हैं फ्रिज में रख सकते हैं और बाद में हम इसे यूज़ करेंगे फ्रेंट्सए हमारे बहीं बड़े बनकर तयार हो गई है अब हम सको सलथ करेंगे सब करने के लिए क्या गरना है हमें इनको पानी में से निकालना है हलका सब प्रेस करना है थोड़ा सा पानी इसका रिलीज करना है इसको बोल में डालेंगे अब इसके ओपर हम दही डालेंगे जो हमें मीठा करके रखा हुआ था इसमें हमने सिफ शकर डाली कि बाकी चीज हम अब यहां पर मैंने कुछ मसाले लिये हैं यह है लाल मर्ची पाउडर यह है काला नमक यह है जीरा पाउडर और यह है जिरावनी इनकों हम डालते जाएंगे इसके दोर तर लास्ट मेंस के ऊपर डालेंगे इन यह की चेक लिए नाओ इस रेड़ी तो इट चलो फटाफट से खाते हैं इंसे ओके फ्रेंट्स अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स वीडियो में कुछ नही रेसिपीस के साथ तिल रेल बावाई झाल